Hello everyone, जैसा कि बहुत जदा अवेटेट था, हमारा UGC Net Management का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जो भी student interested है, वो हमारे कोर्स में इन्रॉल कर सकते हैं, हम उसकी सारी डीटेल आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, कैसे कैसे क्या क्या कोर्स पैक होगा, उसके अंदर आपको क्या क्या मेटियर प्रवाइड कराया जाएगा, कितने वीडियो होंगे, कितने प्रैक्टिस सेट होंगे, और कितने मौक टेस्ट वगरा होंगे, तो चलिए हम EK करके discuss करते हैं कि इस course pack में आपको क्या-क्या provide किया जाएगा चलिए EK करके हम देखते हैं इसके अंदर तो सबसे पहले देखिए हमारा batch जो है ये 15 July से start हो रहा है और ये 15 December तक चलेगा देखिए actually में management का जो paper होता है ये 20 या 25 December के बीच में होता है सो आपका 15 December से पहले आपका syllabus complete हो जाएगा आप उसके बाद revise कर सकते हैं अपना approximately आपको 7-10 days का time आपको पास मिलेगा revise करने का सो देखिए इसके अंदर आपको क्या-क्या cover किया जाएगा इसके बार में एक बार हम देख लेते हैं सो इसके नदर आपको complete slavers cover किया जाएगा each and every topic detail में as per NTA का exam pattern जो है उसके according ही slavers cover किया जाएगा पूरा का पूरा और आप इसके पूरी detail notification के लिए आप हमारे website पर विजिट कर सकते हैं हमारी website आप देख सकते हैं यहाँ पर सो आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी query है या फिर कोई भी आप detail में इसके notification देखना चाते हैं तो चलिए हम एक बार देखते हैं कि क्या-क्या चीजे इसको आपको material में cover की जाएगे देखिए आपको हर एक topic का simplified videos, notes and material प्रवाइड किया जाएगा mock test conduct कर वाजेंगे at regular intervals daily pitches हमारे conduct किये जाते हैं telegram group पे आप telegram group join कर सकते हैं हमारा अगर आप pitch attempt करना चाहते हैं तो आपको telegram group का link description में provide किया गया है आप वहाँ से join कर सकते हैं हमारे telegram group चलिए देखते हैं आगे इसके बाद आपको complete revision कराये जाएगा past year paper के अंदर जो पूछे गया है देखिए NTA net के paper में ज्यादे तर past year paper repeat किये जाते हैं तो आप अगर past year paper काफी अच्छे से prepare करके जाते हैं और उसकी correct answer आपको पता है तो आप उसके basis पे अगर further उसके अंदर कोई modify करके या फिर कोई भी changes करके अगर कोई नया question दिया गया है तो आप उसका आप उसका answer easily guess कर सकते हैं चलिए आगे देखते हैं और यहां पर आपको live doubt session भी मिलेगा तो अगर आपको कोई भी doubt है किसी topic से related तो आप उसको regularly solve करवा सकते हैं आप अपनी query telegram group पर post कर सकते हैं आप हमारे website पर विजिट करके आप वहां पर अपनी query post कर सकते हैं सो आपको वहां पर भी doubt session का chance मिलेगा चलिए देखिए सारे important topics जितने भी important topics हैं उससे related सारी आपको चीज़े cover कराई जाएंगी और आपका सारा complete revision होगा देखिए अगर December में paper है तो November के मन्त में आपका सारा complete revision होगा उसलिए बसका जितना भी आपको नवंबर से पहले कराई जाएगा November में चलिए इसके अंदर आपको 500 प्लस video lectures मिलेंगे हर एक topics related in depth में सो आप उनको देख सकते हैं और last minute overview आपको हर एक topic का कराई जाएगा चलिए एक पर देख लेते हैं subscription plan हमारे कैसे हैं सो देखिए आपको इसमें 2 courses मिलेंगे एक तो classic course और pro course अगर आप paper 1 का subscription लेन अगर कर सकते हैं दीखें अगर आप classic course 1 month के लिए enroll करते हैं तो आपको प्रैजिंग होगा वह होगी 750 रुपीज पर मन्त अगर आप 3 month के लिए प्लस पेपर 2 कमबाइन दिया जाएगा उसके लिए आपको par month charges जो होंगे वो होंगा 1500 per month अगर आप 1 month के लिए unroll करते हैं अगर आप 3 month के लिए unroll करते हैं तो आपकी pricing होगी 1200 रुपीज़ per month अगर आप 6 month के लिए unroll करते हैं तो आपकी pricing होगी 1000 रुपीस पर मन तो आप अपनी choice के according अपना plan select कर सकते हैं, अगर आप management field से belong करते हैं, तो आप हमारा pro pack ले सकते हैं, और अगर अगर अधर than management field से हैं, तो आप हमारा classic pack ले सकते हैं, देखिए आपको इसमें 7 days का free trial भी दिया जा रहा है तो अगर आपको 7 days का free trial चाहिए, तो आप हमारे email पर email कर सकते हैं, या फिर आप हमारे दिये को भी नंबर पर contact भी कर सकते हैं, चलिए एक बार हम एक बस UGC net के management syllabus पर नजर डाल लेते हैं, क्या के management syllabus के अंदर क्या क्या चीज़े पूछी आती है, कौन कौन से economics पूछी आती है आपसे, और थर्ड आता है आपका corporate governance, ethics and corporate social responsibility, इस ते related आपसे कुछ questions पूछे गए हैं, चलिए, unit number 2 पे आते हैं, तो इसके अंदर organization behavior से काफी questions पूछे जाते हैं, unit number 3 पे आते हैं, तो इसके अंदर human resource management से questions पूछे जाते हैं, unit number 4 की बात करें, तो यहां पे accounting and financial management की basic question पूछे जाते हैं, accounting and financial management से काफी basic question आते हैं, तो इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा depth preparation की कोई जरूरूरत नहीं है, आप अगर इसके basics और conceptual चीज़े भी prepare कर लेते हैं, तो आपका UGC net clear हो सकता है, चलिए unit number 5 की बात करें हम, तो इसके अंदर आपसे financial management का advanced portion जो है, जिसमें की आपका capital bursting cover हो जाता है, dividend decision cover हो जाते हैं, तो इससे related आपसे questions पूछे जाते हैं, security analysis and portfolio management, इससे आपसे portfolio से related questions आ जाता है, international financial management, जिसके अंदर आपसे exchange rate, international portfolio theory, इससे related आपसे questions पूछे जाते हैं, unit number 6 की बात करें, इसमें आपका strategic management and marketing management cover होता है, unit number 7 पे consumer behavior, supply chain management and international marketing, जो की marketing का ही in-depth portion है, उसके बारे में cover किया जाता है आपसे, unit number 8, इसमें statistics and operational research, इसको आपने quantitative techniques in management के नाम से भी paper पढ़ा होगा, इससे related आपसे questions पूछे जाते हैं, unit number 9 पे आते हैं, तो इसमें आपसे international business and information technology, इससे related आपसे questions पूछे जाते हैं, और unit number 10, जो की last unit है की, इसमें आपसे entrepreneurship and small scale industry, MSME sector और small scale sectors related आपसे questions पूछे जाते हैं, आपने देखा इसका syllabus किस टाइप का है और किस तरीके से unit wise इसको distribute किया गया है, हमारे courses में इन सारे topics को in-depth में clear कराये जाएगा, आपको हरे topics related practice set प्रवाइड के जाएगे, so that आप अपना performance evaluate कर सके, so आप हमारे साथ बने रहिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लेगी, तो आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं, हम UGC net के regular videos upload करते रहते हैं, so अगर आपकी कोई भी ऐसी query है, तो आप हमारे comment section में लिखिए, हम उसको resolve करेंगे, thank you